हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का Dayal Study पे हार्दिक स्वागत है। और आज हम आपको करंट अफेयर का सेशन कराने वाले हैं। और करंट अफेयर किस किस exam में आता है बताने की ज़रूरत आपको नहीं है। करंट अफेयर कोई भी exam हो वहाँ पे पूछा ही जाता है। और इसका कम से कम नहीं तो टोटल जितने अभी क्वेश्चन आ रहे हैं उनका दस परसेंट वेटेज करंट अफेयर का होता है। तो करंट अफेयर में क्या है आज, क्या खास है exam के लिए, ये सब हम जानते हैं। और वीडियो में आखिरी तक बने रहें। और जो नए लोग हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें। और सब्सक्राइब जैसे ही आप रेड कलर में, आप जैसे वीडियो जहाँ से देख रहे हैं उसके नीचे देखेंगे तो चैनल रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, तो उसको जब आप प्रेस करेंगे तो रेड से वाइट हो जाएगा। और उसके बाद आपको राइट साइड में ही उसके बगल में पूछेगा कि आप बेल आइकन ऑन करना चाहते हैं या नहीं, तो उसे आप ऑन करके उस पर वहाँ पे दो ऑप्शन दिया होगा, टेम्परेरी या परमानेंट, तो आप ऑल पे करिएगा। दो टाइप के आते हैं, तो ऑल पे करिएगा तो जब भी वीडियो जाएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको बार-बार ये नहीं करना पड़ेगा, वीडियो ढूंढना नहीं पड़-, नहीं पड़ेगा। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा आपको अलर्ट मैसेज आएगा, जैसे नोटिफिकेशन कहा जाता है, वो आपके पास पहुंच जाएगा अलर्ट मैसेज, तो आप वीडियो को देख सकते हैं। और काफ़ी हेल्पफुल है, कोई भी exam आप दें, करंट अफेयर का वेटेज दस परसेंट कम से कम होता ही है, इससे ज़्यादा भी किसी किसी exam में हो जाता है। तो करंट अफेयर को आप इग्नोर ना करें, क्योंकि इसका खासा सिलेक्शन में प्रभाव है। और जो नए लोग हैं आपको पहले बोले सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बताएं। और हम आपको काफ़ी अच्छी ट्रिक बताते हैं, मैथ का भी आप प्लेलिस्ट जाके देखिएगा। तो आप चैनल जैसे ही खोलेंगे तो आपको सबसे पहले, आप यदि चैनल के बारे में नहीं जानते हैं और यदि आप जानना चाहते हैं तो सबसे पहले आप यूट्यूब पे जाएंगे तो आपको यूट्यूब में आप ऊपर में राइट साइड में आपको सर्च का ऑप्शन देता है। जैसे ही सर्च पे आप क्लिक करेंगे फिर वहाँ Dayal Study जैसे ही आप टाइप करेंगे, दयाल के बाद स्पेस देंगे फिर स्टडी, तो आपको जैसे ही क्लिक करेंगे हमारी वीडियो आ जाएगी। और जैसे ही आप वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें दी हुई होंगी। पहला दिया होगा होम, दूसरा आपका वीडियोस दिया होगा, तीसरा प्लेलिस्ट। तो वीडियोस पे जाके आप जो भी रिसेंट वीडियो डाली गई हैं वो आपको दिखेंगी। और यदि आप पूरा देखना चाहते हैं प्लेलिस्ट में क्या है तो अलग-अलग मैथ का अलग है, प्रीवियस ईयर का पेपर का प्लेलिस्ट अलग है, और जो करंट अफेयर है उसका भी प्लेलिस्ट बन गया है। तो आप वहाँ से जाके देखिए और बताइए कि आपको exam में कितनी सहूलियत मिलती है, ये सब आप बताएं। और जो भी लगे जिस पे आपको चाहिए वीडियो वो आप बता भी सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। तो ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए चलिए सीधा टॉपिक पे चलते हैं। आपका अपना टॉपिक है करंट अफेयर। तो करंट अफेयर में क्या है ये देख लेते हैं, और जो बहुत ही ज़रूरी करंट अफेयर हैं उन्हीं वही आपको हम बता रहे हैं।
फालतू का करंट अफेयर पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। जो ज़रूरी लगते हैं नेशनल इंटरनेशनल खेल से रिलेटेड, उसी को हम आपको बताएंगे, तो आप ज़्यादा टेंशन ना लें। वीडियो में आखिरी तक बने रहें। और क्या बोलते हैं इस पर यदि पूरी बात नहीं भी लिखी जा सकती है तो हम बोल क्या रहे हैं उस पर आप ज़्यादा गौर करिएगा। जो हम बोल रहे हैं काफ़ी अच्छी चीज़ें होंगी और कहीं ना कहीं से आपको हम ये बातें जो बोल रहे हैं फ़िल्टर करके लाए हैं, मतलब काफ़ी रिसर्च के बाद लाए हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है वीडियो, और वीडियो में पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे बनाया जा रहा है। देखिए, क्रिकेट के बारे में हमारे भारत में कितना क्रेज है एक बताने की ज़रूरत नहीं है। तो बताया जा रहा है कि अभी भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ बनाया जा रहा है, इसके बारे में पूछा गया है। और आपको चार ऑप्शन भी दिया रहा होगा, exam में दिए दिया जाएगा। हालांकि यहाँ स्पेस कम है इसलिए हम जो राइट आंसर है उसी को आपको सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा राज जयपुर के राजस्थान में। जयपुर के राजस्थान में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर ये सवाल पैदा होगा कि सबसे बड़ा स्टेडियम, यानी ये तो दूसरा सबसे बड़ा है, तो पहला सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ पे है? बिल्कुल स्वाभाविक है ये प्रश्न आना आपके दिमाग में। तो दुनिया का दुनिया का फर्स्ट सबसे बड़ा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम ये अपने इंडिया में ही है। और इंडिया में कहाँ है अभी आप सभी लोग जानते होंगे। कुछ दिन पहले दो चार छः महीने आप पीछे जाएंगे तो आपको पता चलेगा, ये है जहाँ पे हाउडी मोदी हुआ था, यानी जहाँ पे ट्रंप साहब का स्वागत हुआ था, नमस्ते ट्रंप हुआ था। हाउडी मोदी तो अमेरिका में हुआ था जब मोदी जी गए थे, लेकिन जब वहाँ से ट्रंप जी आए थे भारत, तो वहाँ पे नमस्ते ट्रंप का कार्यक्रम किया गया था। और वहीं पे भारत की सबसे बड़ा स्टेडियम, जिसे पहले तो उसका नाम दूसरा था लेकिन बाद में बदल करके नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया। तो आपसे पूछा जाएगा कि वो कौन सा स्टेडियम है जो सबसे बड़ा है दुनिया में, तो वो हो जाएगा Narendra Modi stadium. Narendra Modi stadium, Narendra Modi stadium आपका हो जाएगा। और आपके आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि इसमें कितने लोग बैठ सकते हैं, मतलब इसकी क्षमता कितनी है। तो सीटिंग कैपेसिटी, इसकी बैठने की क्षमता जो है जिसे बोला जाता है, कैपेसिटी की बात किया जाएगा कितने लोग बैठ सकते हैं इसमें, तो कैपेसिटी इसकी हो जाएगी कैपेसिटी हो जाएगी एक लाख दस हज़ार। यानी एक लाख दस हज़ार लोग एक साथ बैठ करके यहाँ पे कोई भी खेल है या क्रिकेट स्टेडियम, क्रिकेट मैच है, उसका आनंद ले सकते हैं। और ये है कहाँ, तो ये सबसे अच्छी बात है, है कहाँ, इसको ये भी पूछा जाएगा। तो ये गुजरात गुजरात राज्य में है। गुजरात राज्य, भारत के गुजरात राज्य में है। तो ये गुजरात में है, नरेंद्र मोदी का होम टाउन जिसे बोला जाता है वो है। और वहाँ पे इतने एक लाख दस हज़ार लोग बैठ सकते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा है। और एक बात और आप ध्यान रख लें, कभी आपसे पूछ सकता है कि <clears throat> दुनिया का सेकंड सबसे बड़ा, ये तो दुनिया का पहला हो गया, यानी दुनिया का जब सेकंड सबसे बड़ा पूछा जाएगा तो ये है ये है ऑस्ट्रेलिया के, कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में। ऑस्ट्रेलिया के कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में है ये, ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में। और इसकी क्षमता कितनी है, यहाँ पे इसकी क्षमता देखा जाएगा तो यहाँ पे नब्बे हज़ार लोग एक साथ बैठ के देख सकते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया में दूसरा सबसे बड़ा है, आप समझ रहे हैं। दुनिया का सबसे बड़ा भारत में है जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, और गुजरात के अहमदाबाद में है जिसमें एक लाख दस हज़ार लोग बैठ सकते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा है ऑस्ट्रेलिया के मेल मेलबर्न में जिसमें नब्बे हज़ार लोग बैठ सकते हैं। और जो ये दूसरा भारत का जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा है, उसके लिए जो बीसीसीआई अपना है, बीसीसीआई यानी भारतीय क्रिकेट बोर्ड जिसे बोला जाता है, उन्होंने सौ करोड़ रुपए, सौ करोड़ रुपए, सौ करोड़ रुपए राजस्थान सरकार को दिया है। यानी राजस्थान में अभी किसकी सरकार चल रही है, तो कांग्रेस की चल रही है, जिसके सीएम अशोक गहलोत साहब हैं, और उनको सौ करोड़ रुपए दिया गया है वित्तीय सहायता क्रिकेट बनाने के लिए। और बीसीसीआई के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, बीसीसीआई का पूरा नाम है board of board of control board of control for cricket for cricket in India, यानी भारत में जो भी क्रिकेट है उसको कंट्रोल करने के लिए जो बोर्ड बनाया जाता है, इसका पूरा नाम है बीसीसीआई का। और इसके प्रेसिडेंट कौन है, बहुत बार exam में पूछा गया है, हालांकि बहुत फेमस लोग हैं, ज़्यादातर लोग इनको जानते ही हैं, तो आपको भी जानना बहुत ज़रूरी है कि इसके प्रेसिडेंट कौन है, यानी अध्यक्ष कौन है। हिंदी वाले समझ लें, प्रेसिडेंट को अध्यक्ष कहते हैं, तो इसके अध्यक्ष अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली। तो गांगुली इसके गांगुली इसके सौरभ गांगुली इसके प्रेसिडेंट है और जो बीसीसीआई के अध्यक्ष है और जो एक सेक्रेटरी पूछा जाता है तो बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है? तो हमारे जो होम मिनिस्टर हैं, मोटा भाई जिन्हें कहा जाता है, होम मिनिस्टर माननीय राज अमित शाह जी, उनके बेटे जय शाह जय शाह जय शाह जो हैं वो सेक्रेटरी यानी सचिव हैं बीसीसीआई में। और बीसीसीआई की स्थापना कब हुई ये कभी बहुत बार पूछा जाता है। तो सन 1927 में, सन 1927 में बीसीसीआई की स्थापना हुई और इसका हेड क्वार्टर कई बार पूछा जाता है। तो हेड क्वार्टर आप समझ ले मुंबई में इसका हेड क्वार्टर है। आप इतना बातें समझ गए तो चलिए बहुत अच्छी बात है, हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है ये भी समझ लेंगे। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहें, आपको बहुत ही डीपली नॉलेज मिलेगा करंट अफेयर्स से रिलेटेड। चलिए तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर दिया गया है दूसरा, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने शॉप्सी ऐप लॉन्च की है? तो देखिए ऑनलाइन जितने भी ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन दिया है अमेजन, दूसरा है फ्लिपकार्ट, तीसरा अलीबाबा और चौथा नॉन ऑफ these, यानी इसमें से कोई नहीं। तो ये पूरी ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनी है, मतलब ऑनलाइन यदि आप कोई सामान क्रय करने चाहते हैं, मतलब ख़रीदना चाहते हैं, परचेज करना चाहते हैं या बाय करना चाहते हैं, जो भी समझिए, तो इनके साइट पे जाके आप बुक करिए और आपको आपके यहाँ डिलीवरी कर दिया जाएगा। तो ये आपकी ऑनलाइन कंपनियाँ हैं। तो इनमें से पूछा गया है कि कौन सी company e commerce company Shopsy app launch किया है। तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा, आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी फ्लिपकार्ट जो है, फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट ने लॉन्च किया है शॉप्सी एप्लीकेशन। और ये एप्लीकेशन लॉन्च क्यों किया गया है? क्योंकि लोगों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क्रय करने की शक्ति बढ़े, क्षमता बढ़े और ये ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा आपको सर्विस देना चाह रही है, इसके लिए इन्होंने शॉप्सी ऐप लॉन्च किया है। और देख लेते हैं कि फ्लिपकार्ट के बारे में क्या-क्या है। तो फ्लिपकार्ट के बारे में पहला आप ये समझें कि इसकी स्थापना यानी स्टेबलाइज हुई थी, यानी फ्लिपकार्ट स्टेबलाइज हुई थी 2007 में। और इसकी हेड क्वार्टर की बात किया जाए तो हेड क्वार्टर इसका है बेंगलुरु, बेंगलुरु में है। और बेंगलुरु की राजधानी आप सभी लोग जानते हैं कि बेंगलुरु में है और कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। और इसके संस्थापक कौन थे ये पूछा जाएगा, संस्थापक पूछ दिया जाता है यदि आपसे, तो आप संस्थापक में समझ लीजिएगा बिन्नी बंसल, बिन्नी बंसल और एक थे इनके साथ सचिन बंसल। बिन्नी बंसल और सचिन बंसल दो लोग थे जो फ्लिपकार्ट की स्थापना किए थे। और फ्लिपकार्ट आज आप समझ ही रहे हैं, ऑनलाइन कंपनी में अमेजन के बाद फ्लिपकार्ट का ही हब हर जगह दबदबा है ऑनलाइन प्रोडक्ट ख़रीदने में या बेचने में। फ्लिपकार्ट के बारे में आप सब लोग जानते हैं। इसकी स्थापना 2007 में हुई थी और इसके हेड क्वार्टर की बात किया जाए तो बेंगलोर में है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है और इसके संस्थापक सचिन बंसल और बिन्नी बंसल दो लोगों ने मिलकर किया था। तो आपको इस क्वेश्चन के बारे में इतना समझ में आ गया कि फ्लिपकार्ट की स्थापना कौन-कौन किया था और क्या कौन सा ऐप इन्होंने लॉन्च किया। और अब चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेंगे, क्या है अगला क्वेश्चन और उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या है, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत है और इसमें कहा जा रहा है कि हाल ही में भारतीय सेना में चलता फिरता पुल शॉर्ट स्पेन ब्रिज सिस्टम को शामिल किया गया और ये जो शॉर्ट स्पेन ब्रिज है इसको बनाया किसने है, ये आपसे पूछा जा रहा है कि इसकी स्थापना किसने की, यानी ये जो शॉर्ट ब्रिज सिस्टम है इसकी स्थापना किसने की, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए शॉर्ट स्पेन ब्रिज होता क्या है इसको समझ लेते हैं। देखिए जब पाकिस्तान और चीन के बॉर्डर पे आप समझ रहे होंगे गर्मा गर्मी चल रहा है इस समय, ज़्यादातर चीन के बॉर्डर पे एक लाख से ज़्यादा सैनिक इकट्ठा हुए हैं। हालांकि मध्य प्रदेश सरकार भी ये नहीं बता रही है कि किस वजह से ऐसा हुआ है, लेकिन उन्हें भी शायद कुछ मजबूरी होगी, इस वजह से उन्होंने कुछ नहीं बता रहे हैं। रक्षा मंत्रालय जो के अधीन है, जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं, उन्होंने भी कुछ नहीं बताया है कि इतना ज़्यादा सैनिक इकट्ठा क्यों किए जा रहे हैं, लेकिन कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा। तो इनके, इनको देखते हुए हालांकि डीआरडीओ ने इन सब, ये सब जो चीज़ें चल रही हैं इनसे पहले एक काम कर लिया है। जो शॉर्ट स्पेन ब्रिज सिस्टम है इसको बनाया किसने है, तो इसका ऑप्शन तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है। और ये किस लिए बनाया गया है ये आप समझ लीजिए। देखिए जब भी सेना एक जगह से दूसरे जगह जाती है तो पहाड़ी क्षेत्रों में उनके बॉर्डर, जो चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर है वो काफ़ी पहाड़ी क्षेत्रों में है, और बरसात के मौसम में जब उन पहाड़ी क्षेत्रों में जब पानी की समस्या आ जाती है, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाना और बीच में नाला टाइप में आ गया या पहाड़ी टाइप में आ गया तो उनको पार करने के लिए short span bridge system launch किया गया है, जिससे वो एक सिस्टम के थ्रू गाड़ी पे, जिसे इंडियन आर्मी की गाड़ी होती है उसके थ्रू वो ऑटोमेटिक ब्रिज टाइप में आपको बना देगा और जिससे जो हमारे सोल्जर हैं वो एक जगह से दूसरे जगह चले जाएंगे। फिर वो ऑटोमेटिक रिकवर भी कर सकता, कर जाएगा जैसे पहले था, और उस सिस्टम पे माउंट हो जाएगा एक तरह से, जो गाड़ी है उसी के ऊपर वो चलेगा। तो ये बनाया गया है सिस्टम काफ़ी अच्छा है पार करने के लिए। पहाड़ी यानी शॉर्ट स्पेन यानी ज़्यादा लंबा नहीं रहेगा। तो एक गाड़ी पे फिट होता है और उसको ऑटोमेटिक गाड़ी पे वो चलेगा, फिर ऑटोमेटिक रिकवर हो जाएगा जैसा रहेगा। तो इसको डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है और काफ़ी अच्छा है। समझ लेते हैं डीआरडीओ क्या होता है। डीआरडीओ के बारे में समझ लेते हैं। सबसे पहले इसका नाम ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई exam में पूछा गया है कि इसका पूरा नाम क्या है। तो पूरा नाम आप समझ लें, defence research development, defence research development organisation, defence research development organisation इसका पूरा नाम है। और इसकी स्थापना कब होती है यानी स्टेबलाइज कब होता है ये भी समझ लीजिए, कई बार exam में पूछा गया है। स्टेबलाइज कब हुआ है तो एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को डीआरडीओ की स्थापना किया गया था। और कभी न कभी इसको कई बार ये भी पूछा गया है कि इसका हेड क्वार्टर कहाँ पे है, तो हेड क्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। समझ रहे हैं, जहाँ अपने संसद है, अपने संसद है, न्यू दिल्ली में इसका हेड क्वार्टर है। और इसके चेयरमैन कौन है ये आपसे पूछा जाता है, यानी हेड होते हैं चेयरमैन, तो इसके चेयरमैन कौन है ये पूछा जाता है। तो इसके जे चेयरमैन हैं जी सतीश, चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी के देखरेख में अभी डीआरडीओ का काम चल रहा है। तो इसके चेयरमैन का बात किया जाए तो जी सतीश रेड्डी होंगे। और हेडक्वार्टर पूछा जाए तो न्यू दिल्ली होगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी ये पूछा जाए तो स्थापना आप सभी लोग देख रहे हैं एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को स्थापना हुआ था और इसका पूरा नाम ये है। और हाँ, एक बात और आप ध्यान रख लें कि जो उन्नीस सौ अंठावन है, उन्नीस सौ अंठावन को जो अमेरिकन की, अमेरिका की यानी यूएसए की जो स्पेस एजेंसी है, जिसे हम लोग नासा बोलते हैं, national aeronautic space agency, NASA का पूरा नाम है, इसकी भी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में ही हुई थी। तो डीआरडीओ के साथ आप नासा का भी याद रख लें कि नासा और डीआरडीओ का उन्नीस सौ अंठावन में ही स्थापना हुआ था। तो काफ़ी सहूलियत होगी, आपको अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए देखते हैं।